Good morning friends, welcome back to your own study channel Abpadhegaindia. आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Railway Model Test 2। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मिलते रहे। ये हमारी एक छोटी सी कोशिश है आप लोगों की तैयारी में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, किस देश में आयोजित होने वाला फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2020 कोरोना वायरस महामारी के चलते अगले साल यानी 2021 तक के लिए स्थगित कर दिया गया है? इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, भारत। देखिए एक्चुअली क्या था कि 17 फरवरी से लेकर 7 मार्च 2021 तक अंडर 17 महिला विश्व कप भारत में होना था, लेकिन इसको कोरोना वायरस के कारण स्थगित कर दिया गया है अगले साल तक। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं फीफा की, अगर फीफा का बात करते हैं तो इसका जो इस्टेब्लिश था वो 1904 में हुआ था, 1904 में हुआ था, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। और अगर इसकी अध्यक्ष की बात करते हैं तो फीफा, फीफा का जो अभी अध्यक्ष हैं वो है जियानी इन्फेंटिनो। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number second, Annie Besant ने किस वर्ष मद्रास में होम रूल की लीग की स्थापना की थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 1916। देखिए अगर बात हम अगर होम रूल लीग की करते हैं, होम रूल लीग की बात करते हैं तो इसमें दो लोगों का नाम आता है। पहला है एक लाला लाजपत राय और दूसरी है एनी बेसेंट। अगर लाला लाजपत राय की बात करते हैं तो ये 1915 में होम रूल लीग की स्थापना किए थे और इनका जो प्रभाव क्षेत्र था वो था महाराष्ट्र और कर्नाटक। कहाँ कहाँ? महाराष्ट्र और कर्नाटक। और अगर हम एनी बेसेंट की बात करते हैं तो ये 1916 में की थी और इनका जो प्रभाव क्षेत्र था वो था मद्रास और तमिलनाडु। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, शिक्षा। देखिए अगर शिक्षा की बात करते हैं तो ये भी पहले संविधान के संघ सूची में था, लेकिन इसके महत्व को देखते हुए 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन के द्वारा इस शिक्षा को कहाँ कर दिया गया? संघ सूची से निकालकर समवर्ती सूची में रख दिया गया। अगर बात बाकी और तीनों ऑप्शन की बात करते हैं तो ये जो कृषि है और पुलिस है ये दोनों राज्य सूची का विषय है, और अगर रक्षा की बात करते हैं तो रक्षा संघ सूची का विषय है। अगर ये बात करते हैं संघ सूची समवर्ती सूची की, तो देखिए हुआ क्या था कि जो हमारा केंद्र राज्य संबंध है, ठीक है, जो हमारा केंद्र राज्य संबंध है वो सातवीं अनुसूची में है और कहाँ से लिया गया था? कनाडा से लिया गया है। ठीक है, तो ये सातवीं अनुसूची में जो केंद्र राज्य संबंध है इसको तीन में बांटा गया है। पहला है संघ सूची, दूसरा है राज्य सूची और तीसरा है समवर्ती सूची। अगर संघ सूची की बात करते हैं तो इसमें मूलतः संतानवे विषय थे, लेकिन अभी अगर फिलहाल की बात करते हैं तो अभी इसमें सौ विषय हैं। अगर राज्य सूची की बात करते हैं तो इसमें मूलतः छियासठ विषय थे और अभी इसमें इकसठ विषय हैं। अगर समवर्ती सूची की बात करते हैं तो इसमें मूलतः सैंतालीस विषय थे और अभी बावन विषय हैं। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। झंडा गीत किसने लिखा था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, श्यामलाल पार्षद। अगर झंडा गीत की हम बात करते हैं तो कौन है हमारा झंडा गीत, जिसको हम लोग बोलते हैं विजय विश्व तिरंगा प्यारा। विजय विश्व तिरंगा प्यारा, यही हमारा झंडा गीत है और इसको लिखे थे श्यामलाल पार्षद ने। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। मक्का उत्पादन में भारत का अग्रणी राज्य कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक। लेकिन देखिए अगर यही क्वेश्चन पूछा जाए कि विश्व में अग्रणी देश कौन है, तब ये हो जाएगा अमेरिका। भारत में पूछेगा तो कर्नाटक, विश्व में पूछेगा तो अमेरिका। बात बाकी अगर तीनों ऑप्शंस की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश जो है वो गन्ना और आलू के लिए प्रसिद्ध है, गन्ना और आलू यहाँ सबसे ज़्यादा होता है। अगर पश्चिम बंगाल की बात करते हैं तो यहाँ जूट और चावल सबसे ज़्यादा होता है। और अगर मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो यहाँ दलहन और सोयाबीन सबसे ज़्यादा होता है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स। भूपर्पट्टी में सर्वाधिक पाए जाने वाला तत्व कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीजन। देखिए भूपर्पट्टी में मेनली जो पाया जाता है वो पाया जाता है ऑक्सीजन 46.8% के अप्रॉक्स, सिलिकॉन उसके बाद पाया जाता है 27.72% के अप्रॉक्स, और उसके बाद पाया जाता है एल्युमिनियम जो कि होता है अप्रॉक्स 8.13% के। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन। बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें, इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ना तो निर्यात ना ही आयात हो। एक ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें ना तो कोई निर्यात हो ना ही आयात हो, उसी अर्थव्यवस्था को क्या बोला जाता है? बंद अर्थव्यवस्था बोला जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर एट। किस बैंक द्वारा Arogya Sanjeevani health insurance policy launch की गई है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number A, State Bank of India. ठीक है, इसी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को पहले हम किस बैंक से नाम के जानते थे? इंपेरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जानते थे, इंपेरियल बैंक ऑफ इंडिया। अगर स्टेट बैंक की बात करते हैं तो इसका जो गठन हुआ था, इसका जो हेडक्वार्टर है वो हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और इसके अगर चेयरमैन की बात करते हैं तो इसके जो अभी फिलहाल में जो चेयरमैन है उनका नाम है रजनीश कुमार। ठीक है, चलिए अगर और दूसरे ऑप्शन की बात करते हैं, अगर पंजाब नेशनल की बात करते हैं तो पंजाब नेशनल अठारह सौ चौरानवे में इसका इस्टेब्लिश्ड हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली है।
ठीक है, अगर इंडियन बैंक की बात करते हैं तो ये 1907 में हुआ था और इसका जो मुख्यालय है वो चेन्नई है। एच डी एफ सी की बात करते हैं तो ये उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। किस अम्ल का प्रयोग सोना एवं चांदी के शुद्धिकरण में किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, नाइट्रिक अम्ल। अगर नाइट्रिक अम्ल की बात करते हैं तो इसका जो फॉर्मूला होता है N H N O three होता है। अगर फॉर्मिक अम्ल की बात करते हैं तो इसको क्या बोला जाता है? C H two O two बोला जाता है। और इसके साथ साथ ही इसको मिथनोइक एसिड भी बोला जाता है, मिथनोइक एसिड। अगर टॉर्टेरिक अम्ल की बात करते हैं तो इसको बोला जाता है C four H six O six. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी, सिक्स अगस्त 1952। ठीक है, और इसकी जो फर्स्ट मीटिंग हुई थी राष्ट्रीय विकास परिषद की, इसकी फर्स्ट मीटिंग कब हुआ था? नवंबर उन्नीस सौ बावन में हुआ था। और जिसकी अध्यक्षता कौन किए थे? उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। अभी तक ये टोटल राष्ट्रीय विकास परिषद जो है इसका संतावन मीटिंग हो चुका है और जो ये संतावनवा मीटिंग है ये 27 दिसंबर 2012 को हुआ था नई दिल्ली में। और 2012 के बाद से आज तक अभी तक राष्ट्रीय विकास परिषद का कोई मीटिंग नहीं हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। भारतीय क्रांति की मां के रूप में कौन विख्यात है? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा option number D, Bhikaji Rustom Cama. देखिए अगर बात करते हैं हम एनी बेसेंट की, तो एनी बेसेंट कौन थी? एनी बेसेंट प्रथम विदेशी महिला थी। ठीक है, प्रथम विदेशी महिला जिन्होंने क्या किया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। कब किए थे? 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में। कहाँ? 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में। अगर बात हम सरोजनी नायडू की करते हैं तो सरोजनी नायडू को क्या बोला जाता है? भारत की कोकिला, यानी कि नाइटेंगल ऑफ इंडिया बोला जाता है। और यही सरोजनी नायडू थी जो क्या थी? फर्स्ट वुमेन गवर्नर थी। यही सबसे पहले महिला राज्यपाल बनी थी यही। अगर हम रमाबाई की बात करते हैं तो यही पहली महिला थी जिनको पंडिता और सरस्वती का अवार्ड मिला था, यह उपाधि मिला था। सबसे पहली महिला जिनको पंडिता और सरस्वती का उपाधि मिला था वो थी रमाबाई। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। किस देश ने रविन्द्रनाथ टैगोर की एक सौ उनसठवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में तेल अबीब की सड़क का नाम बदलकर टैगोर स्ट्रीट कर दिया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option, option number D, Israel. ठीक है, चलिए अगर हम इजराइल की कैपिटल की बात करते हैं तो इजराइल का जो कैपिटल है वो कहाँ है? जेरूसलम में है। ठीक है, जेरूसलम में है। अगर हम रविन्द्रनाथ टैगोर का बात करते हैं तो रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इनकी एक पुस्तक आई थी गीतांजलि। कौन पुस्तक आई थी? गीतांजलि। और इन्हीं के लिए इन्हें नोबेल दिया गया था उन्नीस सौ तेरह में। साहित्य के लिए नोबेल मिला था इन गीतांजलि पुस्तक के लिए, ठीक है। साथ ही साथ एक और याद रखने वाली बात है कि ये रविन्द्रनाथ टैगोर एक ऐसे आदमी है जिन्होंने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है। दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है जिसमें है भारत, भारत का जनगण मन, और दूसरा है बांग्लादेश, बांग्लादेश का है अमार सोनार बंगला। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। गुप्त युग में भू राजस्व की दर क्या थी? तो गुप्त युग में भू राजस्व का दर था, इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, उपज का छठा भाग। अगर देखिए, अगर हम गुप्त वंश की बात करते हैं, देखिए अगर हम गुप्त वंश की बात करते हैं तो इसके जो संस्थापक हैं, ठीक है, इसमें दो तीन पॉइंट याद रखने वाली बात है। पहला जो संस्थापक थे इनके कौन थे? श्रीगुप्त, ठीक है। अगर इसके, लेकिन कभी-कभी ये पूछा जाता है कि वास्तविक संस्थापक कौन थे, तो अगर वास्तविक संस्थापक पूछा जाएगा तब हो जाएगा चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। संस्थापक पूछा जाएगा तो श्रीगुप्त, वास्तविक पूछा जाएगा तो चंद्रगुप्त प्रथम। और अगर इसी के अंतिम शासक पूछा जाएगा कि गुप्त वंश के अंतिम शासक कौन थे, तब कौन थे? श्री विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त, ठीक है। और इसी वंश के एक शासक कौन थे? इसी वंश के एक शासक थे कुमार गुप्त। आपने नाम सुना होगा, इसी वंश के, गुप्त वंश के ही शासक थे कुमार गुप्त, और इन्होंने ही नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण करवाया था। किसका? नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण करवाया था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Alauddin Khilji. Alauddin Khilji देखिए अलाई दरवाजा के साथ साथ, अलाई दरवाजा के साथ साथ इनने और किस चीज का निर्माण करवाया है? हजार खंभा महल का, हजार खंभा महल, और साथ ही साथ एक और याद रखिएगा सीरी का किला, सीरी का किला का भी निर्माण इन्होंने करवाया है। साथ ही साथ अलाउद्दीन से और एक दो महत्वपूर्ण बातें हैं कि इनने क्या किया था, घोड़ा दागने की प्रथा चलाई थी, घोड़ा दागने का प्रथा चलवाया था, और सैनिकों का हुलिया लिखने का प्रथा चलवाया था, सैनिकों का हुलिया लिखने का प्रथा भी इसी ने चलवाया था। तो ये अलाउद्दीन के बारे, अलाउद्दीन खिलजी के बारे में दो चार पॉइंट है जो याद रखिएगा। अब बात करते हैं दूसरे ऑप्शंस की, इल्तुतमिश की अगर हम बात करते हैं तो इनने क्या किया था, इससे एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ, क्वेश्चन पूछा जाता है कि इक्ता व्यवस्था का प्रारंभ किसने किया था। तो ये जो इक्ता व्यवस्था उसका प्रारंभ इल्तुतमिश ने ही किया था। और इसने एक चीज गठन की थी, तुर्कान, नाम याद रखिएगा, तुर्कान ए चिहलगानी, ठीक है। ये था क्या, तुर्कान एक चिहलगानी एक चालीस सरदार का, चालीस तुर्क सरदारों का एक दल था, ठीक है। इसका गठन किसने किया था, इल्तुतमिश ने किया था। फिर बात करते हैं बलबन की। अगर बलबन की बात करते हैं तो ये जो तुर्कान ए चिहलगानी इल्तुतमिश के द्वारा गठन किया गया था उसको बलबन ने समाप्त कर दिया था। मतलब इसने क्या किया, तुर्कान ए चिहलगानी को समाप्त कर दिया। तो दोनों क्वेश्चन एग्जाम में आता है, कभी-कभी आएगा कि तुर्कान ए चिहलगानी का गठन किसने किया है तब इल्तुतमिश हो जाएगा, और उसको समाप्त किसने किया है तो बलबन हो जाएगा। बलबन इसको समाप्त कर दिया। साथ ही साथ बलबन से एक इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है कि इसने रक्त और लौह की नीति चलाई थी। किसके? रक्त और लौह की नीति चलाई थी।
उसके साथ साथ एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमीर खुसरो किसके समकालीन थे? अमीर खुसरो और अमीर हसन, ये दोनों किसके समकालीन थे? मतलब बलबन के समकालीन थे, यानी बलबन के दरबार में रहते थे। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं फिरोज शाह तुगलक की। तो इस सुल्तान, इसे क्या बोला जाता है? सल्तनत काल का अकबर भी बोला जाता है, सल्तनत काल का अकबर बोला जाता है इसको। ठीक है, चलिए और एक चीज और इसके यही इंपॉर्टेंट रखने वाली बात है कि फिरोज शाह तुगलक के समय ही सर्वाधिक दासों की संख्या थी। सर्वाधिक दासों की संख्या अगर किसी राजा के समय थी तो वो था फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, इसके साथ ही फिरोज शाह तुगलक ने फिरोजाबाद, जौनपुर नगर की भी स्थापना की थी। और फिरोज शाह तुगलक ने ही सबसे पहले सिंचाई कर लगाया था। सबसे पहले सिंचाई कर भी किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने। और साथ ही साथ फिरोज शाह तुगलक एक ऐसा बादशाह था जिसने क्या किया था? ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगवाया था। ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाया था। जजिया कर वो होता है जो गैर हिंदू पे लगता था, लेकिन पहले क्या होता था फिरोज शाह तुगलक से पहले कि ब्राह्म, जो ब्राह्मण होते थे उसको इससे दूर रखा गया था, लेकिन फिरोज शाह तुगलक ने इसे ब्राह्मणों पे भी लगाना स्टार्ट कर दिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। जो हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है वो है वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, जिसको हम लोग बोलते हैं आईएमएफ। ठीक है, अगर हम बात अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वो है वाशिंगटन डीसी में। ठीक है, और इसके अभी फिलहाल एट प्रेजेंट इसके 189 कंट्री इसके मेंबर हैं। और इसका गठन कब हुआ था? इसका गठन होना हुआ था 1945 में। और इसके साथ साथ एक दो चीज़ और याद रखिएगा आईएमएफ के बारे में। एक कि इसके जो एमडी अभी है वो है क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। और उससे भी ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इसके जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं आईएमएफ की, चीफ इकोनॉमिस्ट वो कौन है? गीता गोपीनाथ, जो कि इंडिया से बिलोंग करती हैं। इसीलिए क्वेश्चन एग्जाम में आने का पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है, तो गीता गोपीनाथ है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number 16। Question number 16 कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य के सोहराई खोबर पेंटिंग को भौगोलिक संकेत दिया गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, झारखंड। देखिए इसके साथ साथ एक और चीज को मिला है अभी रिसेंटली का, ये करंट का क्वेश्चन है। इसके साथ साथ ही एक तेलिया रुमाल है, उसको भी अभी हाल फिलहाल में करंट टैग मिला है, और वो किसकी, कहाँ से है? तेलंगाना का है। तेलिया रुमाल तेलंगाना का है। चलिए बढ़ते हैं इसके और ऑप्शंस की अगर बात करते हैं तो यहाँ देखिए बिहार की अगर बात करते हैं तो बिहार का दो तीन चीज़ है जिसको जीआई टैग मिला हुआ है। एक है मधुबनी पेंटिंग, दूसरा है सिलाव खाजा और तीसरा है शाही लीची। ठीक है, उत्तर प्रदेश की अगर बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश का एक है चुनार बलुआ पत्थर, चुनार बलुआ पत्थर। और आसाम की बात करते हैं तो ये इसका है एक बोकासोल चावल। ये सबको भी जीआई टैग मिला हुआ है। तो क्वेश्चन आपसे ऐसा पूछा जाएगा कि बोकासोल चावल किस राज्य का है जिसको जीआई टैग मिला हुआ है, तो वो हो जाएगा आसाम। अगर हम लोग बात करते हैं जीआई टैग की, जीआई टैग का अगर बात करते हैं तो इसका पंजीकरण जो होता है वो 10 साल के लिए वैलिड रहता है, 10 वर्ष के लिए इसकी पंज, इसका पंजीकरण मान्य रहता है। और अगर भारत में पहला देखा जाए तो भारत में सबसे पहले जीआई टैग किसको मिला है? दार्जिलिंग की चाय को। दार्जिलिंग की चाय को जीआई टैग मिला है 2004-5 में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 17। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बंबई में। देखिए ये पहले से प्रोजेक्टेड था पुणे में, लेकिन पुणे में क्या हुआ था कि प्लेग रोग फैल गया था, एक प्लेग नामक बीमारी फैल गई थी, इसलिए फिर इसको पुणे से कहाँ कर दिया गया था? पुणे से इसको बंबई प्रस्तावित कर दिया गया था, फिर बंबई में हुआ था। और कभी-कभी क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि बंबई में कहाँ हुआ था, तो बंबई में ये कहाँ हुआ था? ग्वालियर टैंक एक जगह था, ग्वालियर टैंक में स्थित एक स्कूल था गोकुल दास, स्कूल का नाम भी याद रखिएगा, वो भी आ जाता है एग्जाम में, गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज था। ठीक है, इसी में इसका पहला अधिवेशन हुआ था। पहला अधिवेशन में कभी-कभी मेंबर पूछ लिया जाता है, 72 मेंबर प्रेजेंट थे। और पहले अधिवेशन की अध्यक्षता कौन किए थे? डब्ल्यू सी बनर्जी। ठीक है, चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि इस ज्वालामुखी भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए स्ट्रोम्बोली। चलिए बढ़ता है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 1956। ठीक है, चलिए अगर है हम भारतीय बीमा निगम मतलब एलआईसी की बात करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? मुंबई में। और इसके जो अभी चेयरमैन है वो कौन है? एम आर कुमार। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 20। सहायक संधि की पद्धति किसने शुरुआत की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A Lord Wellesley. ठीक है, लॉर्ड वेलेजली की अगर हम बात करते हैं तो इसका जो टेन्योर था वो 1798 से 1805 तक था। ठीक है, ये सहायक संधि था और सहायक संधि करने वाला पहला जो राज्य था वो था हैदराबाद। ठीक है, इसके साथ साथ ही लॉर्ड वेलेजली से एक दो बात और याद रखने वाली है कि लॉर्ड वेलेजली ने इन्हें क्या किया था, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी, लेकिन बाद में इसको बंद करना पड़ गया था फोर्ट विलियम कॉलेज को, लेकिन स्थापना इसी ने किया था। और ये जो लॉर्ड वेलेजली है ये खुद को बंगाल का शेर कहता था, ये खुद को बंगाल का शेर कहता था। चलिए बढ़ते हैं लॉर्ड कॉर्नवालिस को। लॉर्ड कॉर्नवालिस का जो हम लोग का जो टेन्योर है वो है सत्रह सौ छियासी से लेके सत्रह सौ तिरानवे तक, ठीक है। इसे एक बहुत ज़्यादा इसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अस्थाई बंदोबस्त की पद्धति किसने लागू की थी, तो अस्थाई बंदोबस्त की पद्धति जो लागू किया था वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था, अस्थाई बंदोबस्त, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसके साथ साथ एक और चीज कि ये जो लॉर्ड कॉर्नवालिस था इसको क्या बोला जाता था, भारत में नागरिक सेवा का जनक बोला जाता था, नागरिक सेवा का जनक बोला जाता था। चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए थर्ड ऑप्शन जो था वो हमारा लॉर्ड डलहौजी था। तो अगर लॉर्ड डलहौजी की बात करते हैं तो इसका जो टेन्योर था वो कब से कब था, 1848 से लेके 1856 तक, ठीक है। और इसने एक सबसे बड़ा, तो आप लोगों को पता ही होगा कि इसने हड़प नीति डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लागू किया था। और इसी के समय क्या हुआ था, भारत में अठारह सौ तिरपन में रेल चली थी पहली बार बम्बई से थाने के बीच, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, भारत में रेलवे का जनक भी बोला जाता है, ठीक है। और इसने साथ ही साथ लॉर्ड डलहौजी ने क्या किया था, शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था, शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को ग्रसित करता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, फेफड़ा। अगर हम बात करते हैं आंत की तो एक टाइफाइड बीमारी होता है जो आंत को इफेक्ट करता है। अगर यकृत की बात करते हैं तो पीलिया जो बीमारी है, जॉन्डिस जिसको बोलते हैं, वो यकृत को करता है। तंत्रिका तंत्र की अगर बात करते हैं तो टीटनेस अपने नाम सुना होगा, इससे तंत्रिका तंत्र इफेक्टिव होता है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। 22 है क्या है, मई 2020 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कितने लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा की है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 20 लाख करोड़। देखिए 20 लाख करोड़ अभी हाल ही में किए हैं और ये क्या है, जीडीपी का 10% है, जीडीपी के 10% के बराबर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 23। पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 20 जुलाई 1951, ठीक है। और राष्ट्रपति शासन लागू कौन से अनुच्छेद के तहत होता है, 356, ठीक है। तीन तरह के आपातकाल होते हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ। तीन सौ बावन में होता है क्या, राष्ट्रीय आपात, तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ में वित्तीय आपात। तीन सौ बावन अभी तक तीन बार लगा है, तीन सौ छप्पन तो बहुत बार लग गया है और तीन सौ साठ जो है वो अभी तक लगा ही नहीं है हमारे कंट्री में, कभी वित्तीय आपात लगा ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर कभी-कभी ये पूछा कि सर्वाधिक समय तक, मतलब ज़्यादा ड्यूरेशन में कहाँ लगा है, तो जम्मू कश्मीर लगा है सबसे ज़्यादा।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 24। भारतीय संविधान में लोकसभा तथा राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी निर्धारित की गई है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पाँच सौ बावन और दो सौ पचास। लोकसभा में पाँच सौ बावन और राज्यसभा में दो सौ पचास, ठीक है। और ये कब तक अपरिवर्तित है? दो हज़ार छब्बीस तक इसको चेंज नहीं हो सकता है। कब से इसको कब किया गया है? चौरासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार एक में, ठीक है। और दो हज़ार छब्बीस तक ये अनचेंज्ड है, पाँच सौ बावन और दो सौ पचास। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 25। थर्मामीटर जो 2000 डिग्री सेल्सियस तापमान को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कुल विकिरण पायरोमीटर, ठीक है। चलिए ये जनरली 1200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से ऊपर मापने के लिए यूज किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है क्वेश्चन नंबर 26। बेरोजगार लोगों के लिए बेरोजगारी भत्ते का व्यवस्था करवाना किससे संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत से है, ठीक है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत की अगर बात करते हैं तो ये कहाँ है? भाग चार में, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक, और इसे लिया कहाँ से गया है? आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, ठीक है। और एक, एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि किसने कहा था कि राज्य का नीति निदेशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक के सुविधा अनुसार मिलेगा। तो वो इंसान कौन थे? के टी शाह थे। इनका नाम आपको याद रखना होगा। इन्हीं ने ही कहा था कि जो राज्य का नीति निदेशक तत्व है वो एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार दिया जाएगा। चलिए बात करते हैं दूसरे ऑप्शंस की। मौलिक अधिकार का अगर बात करते हैं तो मौलिक अधिकार किस में है? भाग तीन में है, यूएसए से लिया गया है, अनुच्छेद बारह से पैंतीस है, और अभी कितने? छह मौलिक अधिकार हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगर मौलिक कर्तव्य की, तो मौलिक कर्तव्य किसमें है? भाग चार का क में है, ठीक है, और अनुच्छेद इक्यावन क के तहत इसे रखा गया है, और कहाँ से लिया गया है? रूस के संविधान से लिया गया है, ठीक है। और ये है कितना? ग्यारह है। और मौलिक कर्तव्य पहले नहीं था हमारे मूल संविधान में, इसको बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा किसके? सरदार स्वर्ण सिंह के समिति के अनुशंसा पे जोड़ा गया था। सरदार स्वर्ण सिंह के समिति के अनुशंसा पे इसे जोड़ा गया है। चलिए बात करते हैं प्रस्तावना की, तो प्रस्तावना क्या है? इसी को संविधान की कुंजी भी कहा जाता है, ठीक है। प्रस्तावना को क्या कहा जाता है? संविधान की कुंजी। और इसमें अभी तक सिर्फ और सिर्फ एक बार संशोधन हुआ है, वो भी कब? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, और इसी में इसमें तीन शब्द जोड़े गए थे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 27। गुलाबों का युद्ध कहाँ हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो होगा ऑप्शन नंबर ए, इंग्लैंड। देखिए हुआ क्या था गुलाबों का युद्ध, इंग्लैंड के दो राजवंश थे, एक का नाम था यॉर्क और एक का लैंकास्टर। यही दो राजवंशों में सिंहासन के लिए लड़ाई हुआ था, लमसम 1455 से लेके 1485 तक चला था ये लड़ाई राजवंशों का, और इसी को गुलाबों का युद्ध बोला जाता है, ठीक है। चलिए अगर बात करते हैं इंग्लैंड की, तो इंग्लैंड की राजधानी है लंदन।
इसकी करेंसी क्या है? Pound sterling. अगर बात करते हैं जापान की तो इसकी राजधानी है टोक्यो, इसकी करेंसी है येन। अगर बात करते हैं कनाडा की तो इसकी राजधानी है ओटावा, इसका करेंसी कैनेडियन डॉलर। इटली की बात करते हैं तो इसकी राजधानी है रोम और इसकी करेंसी है लीरा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है तो हमारा क्वेश्चन नंबर 28, प्रधानमंत्री बनने की न्यूनतम उम्र कितनी है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 25। देखिए प्रधानमंत्री का आपको पता ही होगा, प्रधानमंत्री बनने के लिए उसे या तो लोकसभा का या तो राज्यसभा का मेंबर होना चाहिए, और अगर नहीं भी है तो छः महीने के अंदर हो जाना चाहिए। अगर लोकसभा की बात करते हैं तो लोकसभा में बनने के लिए पैंतीस वर्ष की आयु चाहिए और राज्यसभा में बनने के लिए पच्चीस वर्ष की आयु चाहिए। तो यानी कि प्रधानमंत्री के लिए भी क्या चाहिए, पच्चीस वर्ष का भी अगर होगा तो बन सकता है। अगर बात करते हैं सबसे कम उम्र की प्रधानमंत्री के, तो सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री कौन थे? राजीव गांधी थे, ठीक है। और इनका जो टेन्योर था वो कब था? उन्नीस सौ चौरासी से लेके 89 तक, ठीक है। अगर सबसे अधिक उम्र की बात करते हैं कि सबसे अधिक उम्र में कौन बने थे, तब थे मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई ये सबसे अधिक उम्र के प्रधानमंत्री हैं अभी तक के, और इनका जो टेन्योर है वो 1977 से लेके 79 है। और ये जो मोरारजी देसाई की सरकार थी यही भारत में प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार भी थी, ठीक है। क्या थी? प्रथम गैर कांग्रेसी सरकार। और अगर मोरारजी देसाई की बात करते हैं तो साथ ही साथ एक और चीज़ याद रखिएगा कि ये पीएम पद से त्याग देने वाले, प्रधानमंत्री पद से त्याग देने वाले प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 29, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 15 मई। 15 मई को मनाया जाता है। और इस बार जो इसका थीम था, मतलब 2020 का जो इसका थीम था वो था families in development Copenhagen and Beijing plus 25। Families in development Copenhagen and Beijing plus 25, ठीक है। आजकल थीम याद रखिएगा क्योंकि आजकल दिवस से ज़्यादा थीम पूछा जा रहा है कि इसका थीम कौन सा है। अगर बात हम दूसरे ऑप्शंस की करते हैं तो 10 मार्च, 10 मार्च को मनाया जाता है C I S F rising day. 15 अप्रैल की बात करते हैं तो 15 अप्रैल को मनाया जाता है हिमाचल डे। और अगर 20 जून की बात करते हैं तो 20 जून को मनाया जाता है विश्व शरणार्थी दिवस, ठीक है, विश्व शरणार्थी दिवस। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 30, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी 1950। देखिए कुछ ईयर्स आपको याद रखने होंगे भारतीय रेलवे से इंपॉर्टेंट। सबसे पहला तो ईयर आपको याद रखना होगा 1853। 1853 में क्या हुई थी? सर्वप्रथम रेल की शुरुआत हुई थी, ठीक है। 1890 इसमें क्या हुआ था? भारतीय रेलवे एक्ट पारित हुआ था, रेलवे एक्ट पारित हुआ था। उसके बाद याद रखना होगा आपको 1905, 1905 को क्या हुआ था? रेलवे बोर्ड की स्थापना, रेलवे बोर्ड की स्थापना। उसके बाद याद रखना होगा 1925, 1925 में क्या हुआ था? भारत में पहला विद्युत रेल चला था, प्रथम विद्युत रेल, ठीक है। उसके बाद आपको याद रखना होगा 1950, जो कि क्या है, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण। और उसके बाद एक याद रखना होगा उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी में क्या हुआ था कि देश में सबसे पहली बार मेट्रो रेल चला था, सबसे पहली बार मेट्रो रेल, ठीक है। और ये कहाँ चला था? कोलकाता में। चलिए, आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.